नमस्कार माता एवं बहनों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास और आवश्यक रूप से आपके लिए ही बनाई गई है, क्योंकि हमने आज की वीडियो में एक ऐसा व्रत के बारे में जानकारी बताई है जो कि अगर आपने इस व्रत को कर लिया तो आपकी प्रतीक मनोकामना इच्छा एक दिन में ही पूरी होने का महावरदान आपको भगवान शिव के आपको प्राप्त हो सकता है और सभी मनोकामनाएं इच्छाएं आपकी पूरी हो सकती हैं। माता एवं बहनों, हम भी इस व्रत को अवश्य की रखते हैं और हमारी हर एक मनोकामना अवश्य ही पूरी होती है और सभी इच्छाएं और मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। अगर जो भी व्यक्ति इस व्रत को रखता है सच्ची मन से, सच्ची आस्था से, तो उसकी सभी मनोकामना इच्छाएं अवश्य ही पूरी हो जाती है। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि हमने इसमें संपूर्ण जानकारी आपको पशुपतिनाथ व्रत के बारे में हमने आपको संपूर्ण जानकारी बताने का प्रयास किया है और यह वीडियो बहुत ही आपके लिए खास है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ही देखें, बीच में छोड़कर ना जाएं, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक ही होता है। चलिए जान लेते हैं कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो हमें पशुपतिनाथ के व्रत में नहीं करना चाहिए और कौन से ऐसे कार्य हैं जिन्हें हमें जरूर करना चाहिए। मित्रों, बारी-बारी से हम आपको सभी जानकारी को बताते हुए चलेंगे, इसलिए आपने अभी तक वीडियो को लाइक एवं Mahayog TV चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जरूर ही कर ले। चलिए माता एवं बहनों जान लेते हैं। चलिए, भगवान शिव का एक नाम पशुपतिनाथ भी है। पशुपति का शाब्दिक अर्थ होता है इस ब्रह्मांड में पाए जाने वाले समस्त जीवों का मालिक अर्थात जीवन का देवता। नेपाल की राजधानी काठमांडू में पशुपतिनाथ चार मुख वाले लिंग के रूप में आदिकाल से स्थापित हैं। भगवान शिव का ये स्वरूप प्राणियों के किसी भी मनोकामना को पूर्ण करने की क्षमता रखता है। शिव महापुराण में वर्णित पशुपतिनाथ का व्रत देवाधिदेव महादेव के इसी स्वरूप को समर्पित है। अगर कोई मनुष्य सच्ची श्रद्धा और पूर्ण विधि विधान से जिस भी मनोकामना की पूर्ति के लिए इस व्रत को धारण करता है, वो अवश्य ही पूर्ण होती है। पशुपति व्रत को करना ज्यादा कठिन नहीं है और न ही इसे रखने के लिए किसी विशेष मुहूर्त की आवश्यकता होती है। बस शर्त केवल इतना ही है कि आप पशुपति व्रत के नियम का पालन शास्त्रों के अनुरूप ही करें। आज इस पोस्ट के माध्यम से हम पशुपति व्रत के नियम तथा पशुपति व्रत की विधि तथा पशुपति व्रत की उद्यापन विधि प्रदीप मिश्रा जी के माध्यम से जानेंगे, जो कि अत्यंत सरल है और शिव महापुराण गीता प्रेस गोरखपुर में वर्णित है। पशुपति व्रत कब करना चाहिए? पशुपति व्रत को शुरू करने के लिए किसी विशेष महीने का या किसी शुभ मुहूर्त का चयन करना आवश्यक नहीं है।
ये व्रत केवल सोमवार के दिन ही रखा जाता है। अतः आप इस व्रत को वर्ष के किसी भी महीने के सोमवार से शुरू कर सकते हैं। पशुपति व्रत को कितने सोमवार करना चाहिए? शास्त्रों में पशुपति व्रत को लगातार पांच सोमवार रखने का विधान बताया गया है। पांचवें सोमवार को इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। एक पशुपति व्रत को पूर्ण करने के बाद अगर आप दोबारा से इस व्रत को धारण करना चाहते हैं तो एक दो सोमवार छोड़कर व्रत को पुनः शुरू कर सकते हैं। पशुपति व्रत की पूजा की सामग्री। पशुपति व्रत भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए किया जाने वाला व्रत है। आथ इस व्रत में वो सामग्री ही प्रयोग में लाते हैं जिसे हम शिवलिंग पे अर्पित कर सकें। हमारे शास्त्रों में कई ऐसी सामग्रियों का वर्णन किया गया है जो भगवान शिव को अति प्रिय है। बस इतना ध्यान रखें कि जिस भी सामग्री से आपने सुबह का पूजन किया है, थाल में बचे हुए उन्हीं सामग्री से ही शाम के पूजन करने का विधान है। हम यहाँ आपको पशुपति व्रत की पूजा की सामग्री की सूची देने जा रहे हैं। इनमें से जो भी सामग्री यथाशक्ति आपके पास आसानी से उपलब्ध हो जाए, आप उसी का प्रयोग करें। ये कतई जरूरी नहीं है कि नीचे दिए गए प्रत्येक सामग्री आपके पास हो। पशुपति व्रत की सामग्री पीला, लाल अथवा सफेद चंदन, पुष्प, रोली, कलावा, गुलाल, अबीर, भांग, धतूरा, भस्म, अक्षत, बेलपत्र, शमीपत्र, धूप, दूध, दही, शहद और शक्कर से निर्मित पंचामृत, एक लोटा जल शाम की पूजन के लिए छह दीपक और भगवान शिव को भोग लगाने के लिए घर में बना कुछ मीठा प्रसाद सभी के लिए आवश्यक है। पशुपति व्रत के नियम गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित शिव महापुराण में पशुपति व्रत के नियम बताए गए हैं, जिसे जान लेना आवश्यक हो जाता है। इन नियमों की अनदेखी करके आप इसके पूर्ण फल को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले ये जानते हैं कि पशुपति व्रत के नियम क्या हैं। पशुपतिनाथ का व्रत लगातार पांच सोमवार तक करने का विधान बताया गया है। पशुपति व्रत की पूजन शिव मंदिर में ही करना अनिवार्य है। तीसरी सबसे जरूरी बात यह है कि पशुपति व्रत के पहले सोमवार की पूजा आपने जिस भी शिव मंदिर में की है, उसी शिव मंदिर में पांचों सोमवार की पूजा अनिवार्य है। अर्थात अपने पूरे पशुपति व्रत की पूजा एक ही शिव मंदिर में करें। पशुपति व्रत के दौरान अगर किसी कारणवश आपको कहीं दूसरी जगह या शहर जाना पड़ जाए और उसी शिव मंदिर में जाना असंभव हो तो इस व्रत को अगली सोमवार पे टाल दें, परंतु व्रत का पूजन एक ही शिव मंदिर में करें। पशुपति व्रत में सुबह और शाम के प्रदोष काल में अर्थात दिन में दो बार शिवलिंग की पूजा का विधान है। व्रत में दिन के दौरान फलाहार कर सकते हैं। शाम के पूजन के बाद सेंधा नमक से बने सात्विक अन्न ग्रहण कर सकते हैं। पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने शिव महापुराण के माध्यम से बड़े ही सरलता से पशुपति व्रत करने की विधि का वर्णन किया है। इस व्रत को करने में कुछ विशेष विधि का पालन किया जाता है। पंडित प्रदीप जी मिश्रा अपने कई प्रवचनों में पशुपति व्रत की विधि को आम लोगों के सामने रखा है। पशुपति व्रत में सुबह की पूजा कैसे करें? आप जिस सोमवार से पशुपति व्रत का अनुष्ठान करना चाहते हैं उस दिन प्रातः काल उठकर स्नान के पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पशुपति व्रत की पूजा के लिए अपने आसपास के ऐसे किसी एक शिव मंदिर का चयन करें जिसमें आप पांच सोमवार पूजन कर सकें। शिव मंदिर जाने के पहले अपनी पूजन की थाल तैयार करें। पशुपति व्रत की पूजा की सामग्री का चयन अपनी शक्ति और उपलब्धता के अनुसार ऊपर बताए गए लिस्ट से करें, जिसमें एक लोटा जल अनिवार्य है। पशुपति व्रत में पूजा की थाली शाम के पूजन के लिए अलग से तैयार नहीं की जाती है। आथ ये ध्यान रखें कि सुबह जो भी पूजन सामग्री आप थाल में रख रहे हैं वो थोड़ा ज्यादा मात्रा में रखें ताकि शाम की पूजन में भी उसका उपयोग कर सकें। अब शिव मंदिर जाकर श्रद्धापूर्वक शिवलिंग का पंचामृत और सादे जल से अभिषेक करें। तत्पश्चात शिवलिंग पे पुष्प, बेलपत्र और पूजन की अन्य सामग्री समर्पित करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं का जाप करते हुए भोलेनाथ को धूप दिखाएं। अब वापस अपने घर आ जाएं। पशुपति व्रत की शाम की पूजा की विधि। दिन की दूसरी पूजा शाम प्रदोष काल में ही करने का नियम है। शाम की पूजा में ये ध्यान रखना जरूरी होता है कि पूजन की थाल और सामग्री सुबह वाली ही हो, दोबारा थाल को मत सजाएं। सुबह पूजन के बाद जो सामग्री बची है उसी से शिवजी के पूजन का विधान है। शाम की पूजन के लिए थाल में एक लोटा जल, छह घी के दिए तथा भोग लगाने के लिए कोई भी मीठा प्रसाद जैसे कि हलवा, चावल या साबूदाने की खीर, मालपुआ, लड्डू या बर्फी इत्यादि रख लें। पशुपति व्रत के प्रसाद को आप घर में तैयार करें और ये ध्यान रहे पूरे प्रसाद को मंदिर ले जाना है। आपने घर में प्रसाद का जरा सा भाग भी नहीं छोड़ना है। प्रसाद के साथ तीन पेपर प्लेट भी रख लें। अब शिव मंदिर आकर सर्वप्रथम शिवलिंग पे जल समर्पित करें। अगर मंदिर में शाम के समय जलाभिषेक करने की मनाही हो तो फूल से जल का छींटा लगा दें। तत्पश्चात शिव जी का शेष बचे सामग्रियों से श्रृंगार करें। थाल में लाए छह घी के दिए को शिवलिंग के सामने रखें। अब अपनी मनोकामना बाबा को कहते हुए बारी बारी से पांच दिए को प्रज्वलित करें। अब छठवें दिए को बिना जलाए वापस थाल में रख लें। तत्पश्चात थाल में लाए गए पूरे प्रसाद को शिवलिंग के समक्ष रखें। अब इस प्रसाद को तीन बराबर बराबर हिस्से में बांट दें। दो हिस्सा शिवलिंग को समर्पित कर दें तथा एक बचे हुए हिस्से को वापस थाल में रख दें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं का जाप कर अपनी मनोकामना शिवजी से बोलें। अब वापस अपने घर के लिए निकले। घर के मुख्य दरवाजे के सामने बाहर ही बैठ जाएं। अब जो एक दिया आपके थाल में वापस आया है उसे अपनी मनोकामना बोलते हुए प्रज्वलित करें। अब इस दीपक को अपने दाहिने तरफ रख दें। तत्पश्चात घर में प्रवेश करें। घर में प्रवेश के बाद थाल में लाए गए प्रसाद के एक हिस्से को स्वयं ग्रहण करें। इस प्रसाद को अपने परिवार के सदस्यों या किसी और को नहीं देना है। प्रसाद ग्रहण करने के बाद भोजन करें। इस तरह पूजन करने के बाद आपके पशुपति व्रत के पहली सोमवार का व्रत पूरा होता है। ठीक इसी तरह से आपको चार सोमवार पूजन करनी है। पांचवें सोमवार को सुबह की पूजा तो वैसे ही होगी, परंतु शाम की पूजा थोड़ी सी अलग होती है, क्योंकि पशुपति व्रत के पांचवें सोमवार की पूजा उद्यापन की पूजा होती है। तो चलिए अब हम ये जानते हैं पांचवें सोमवार की पूजन विधि अर्थात पशुपति व्रत की उद्यापन विधि। पशुपति व्रत की उद्यापन विधि पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित शिव महापुराण के माध्यम से पशुपति व्रत की उद्यापन विधि भी बताई है। पंडित प्रदीप मिश्रा के अनुसार पशुपति व्रत का पांचवा सोमवार ही व्रत के उद्यापन का भी दिन होता है। पांचवें सोमवार को सुबह की पूजा उसी तरह से होगी जैसा आपने बाकी सभी सोमवार को की थी, परंतु शाम की पूजा में दो तीन बातों का विशेष ध्यान रखना होता है। पांचवें सोमवार की पूजा के लिए अतिरिक्त जरूरी सामग्री एक पानी वाले श्रीफल अर्थात नारियल शिवजी को समर्पित करने के लिए एक ही तरह के 108 पुष्प या पुष्प की 108 पंखुड़िया या 108 बिल्वपत्र या फिर अक्षत या मखाने या हरा मूंग के 108 दाने कलावा। पांचवें सोमवार की पूजा विधि। शाम की पूजन के लिए जो नारियल आपने बाजार से लाया है उस पर मौली या कलावा को पाँच से सात बार लपेट दें। अब अपनी सुबह की थाल में उस श्रीफल को रख लें। साथ ही साथ शिवजी को जो भी 108 वस्तुएं समर्पित करनी है उसे भी अपने साथ मंदिर ले जाए। पहले की तरह ही एक लोटा जल, प्रसाद, छह दीपक और तीन पेपर प्लेट भी रख लें। मंदिर पहुंचकर शिवजी को जल समर्पित करें। तत्पश्चात सुबह की बची हुई सामग्री से शिवजी का श्रृंगार करें। अब घर से लाए गए पूरे प्रसाद को शिवलिंग के समक्ष रखें। उसके तीन बराबर बराबर हिस्से करें, दो हिस्सा वहीं छोड़ दें तथा एक हिस्सा वापस थल में रख लें। तत्पश्चात थाल में लाए गए छह दियों को नीचे रखें। अपनी मनोकामना बोलते हुए पांच दीपक प्रज्वलित करें और छठवें दीपक को बिना जलाए वापस थाल में रख लें। अब लाए गए 108 सामग्री को एक एक करके शिवजी को समर्पित करें। मन ही मन श्री शिवाय नमस्तुभ्यं का जाप भी करते रहें। जब ये 108 सामग्री शिवजी को समर्पित कर लें तो लाए गए नारियल को शिवजी को स्पर्श कराकर नीचे रख दें। ध्यान रहे, नारियल को शिवलिंग की जलधारी पे मत रखें। नारियल चढ़ाते समय उसके ऊपर ग्यारह रुपए भी दक्षिणा स्वरूप रख दें। शिवजी को नमन कर अब अपने घर को लौट जाए। घर में मुख्य दरवाजे के सामने बैठकर मनोकामना बोलते हुए थाल में बचे उस एक दीपक को जलाए तथा उसे अपनी दाहिनी तरफ रख दें। अब घर में प्रवेश करें। प्रवेश करने के बाद भोजन करने के पहले उस प्रसाद को ग्रहण करना जरूरी होता है। इस तरह आपका पशुपति व्रत पूर्ण होता है। मासिक धर्म में पशुपति व्रत कैसे करें? कई महिलाओं के मन में प्रश्न जरूर उठा होगा कि अगर पशुपति व्रत शुरू कर लिया हो और किसी सोमवार के दिन अगर मासिक धर्म अर्थात पीरियड आ जाए तो इस स्थिति में क्या व्रत मान्य होगा या वो खंडित हो जाएगा। पंडित प्रदीप मिश्रा के अनुसार अगर पशुपति व्रत के बीच में मासिक धर्म आ जाए तो उस स्थिति में आप पूरे दिन व्रत का पालन करना अनिवार्य है, अर्थात पूरे दिन फलाहार करें और रात्रि में सात्विक भोजन करें, परंतु इस दिन शिवजी का पूजन मत करें। इस दिन का व्रत पांच सोमवार के व्रत की गिनती में मान्य नहीं होगा। इस दिन के व्रत को अगले सोमवार के लिए टाल दें। इस तरह से आप पशुपति व्रत को पूरा कर सकते हैं। तो कैसी लगी पशुपति व्रत के नियम से जुड़ी ये जानकारी? हमने यहाँ आपको पशुपति व्रत की विधि तथा पशुपति व्रत की उद्यापन विधि प्रदीप मिश्रा के माध्यम से समझाने की कोशिश की है और साथ में ये भी बताने की कोशिश की हो कि मासिक धर्म में पशुपति व्रत कैसे करें। अगर आपको यह जानकारी बहुत अच्छी लगी है तो आप Mahayudh TV चैनल को अवश्य की सब्सक्राइब करें और हर एक माता बहन तक इस वीडियो को पहुंचाएं, जिससे कि इतनी ज्ञानवर्धक जानकारी भारत की हर एक कोने तक पहुंच सके, क्योंकि हमारा तो संकल्प है कि जन कल्याण करना और हर एक भारतीय नागरिक तक इतनी ज्ञानवर्धक जानकारी पहुंचाना। इसलिए आप महायोग भी चैनल को आवश्यक ही सब्सक्राइब करें और साथ में आप इस वीडियो को भी लाइक करें।